अगर आपके laptop में इस तरीगी का blue screen error आता है, बार बार laptop crash होता है, कभी कभी slow चलता है, तो आपको उस laptop को फेकना नहीं है, ना किसी को देना है, मैं आपको आज एक simple fix बताऊंगा, वो बहुत ही helpful होने वाला है, आपको आपके laptop में search में या start में जाना है, और वहाँ पर cmd search करना है, उसमें right click करके run as administration करना है, और उसके अंदर ये वाला आपको line दालना है, जो मैं description में भी दे दूँग, आप copy paste कर सकते हैं, और फिर enter करना वाँ, व्यूटिफूल, ऐसे और इंटेस्टिंग व्यूटिज के चैनल को subscribe करें, वीडियो पसना तो like और शर्मिश जरूर करें,